Hello friends, this is Aradhyapiyali. मैं आज आपको बताने जा रही हूँ कि कैसे आप OpenShot में एक वीडियो के किसी एक पार्ट में फास्ट या slow motion इफेक्ट डाल सकते हो। इफेक्ट डालने से वीडियो की क्वालिटी इम्प्रूव हो जाती है और आपका वीडियो प्रोफेशनल लगने लगता है। तो शुरू करते हैं। मैंने यहाँ पे एक वीडियो इंपोर्ट करके रखा है। आज हम इसी वीडियो पर काम करने वाले हैं। OpenShot में कैसे आप एक वीडियो में स्लो या फास्ट इफेक्ट डाल सकते हो, इसके ऊपर मैंने एक वीडियो बनाया है। उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है, आप चाहे तो उसे देख सकते हो। हम इस वीडियो को टाइमलाइन पे ले आते हैं। मैं आज इस वीडियो पर फास्ट इफेक्ट करके बताने जा रही हूँ। फ्रेंड्स, आज हम इस पूरे वीडियो पर फास्ट फॉरवर्ड का इफेक्ट नहीं देंगे, सिर्फ इसके एक छोटे से पार्ट पर ही हम इफेक्ट डालेंगे। मैं एक बार ये वीडियो आपको दिखाना चाहती हूँ कि इसमें अभी कोई भी इफेक्ट नहीं है। आपने जैसे देखा, इस वीडियो में अभी कोई भी इफेक्ट नहीं है। तो चलिए शुरू करते हैं। पहले हम उस पोर्शन को ढूंढते हैं जहां से हमें इफेक्ट शुरू करना है। मैं इस पोर्शन को स्लाइस कर रही हूँ। अब मैं उस पोर्शन पे जा रही हूँ जहाँ पे मुझे ये इफेक्ट बंद करना है। मुझे फास्ट फॉरवर्ड का इफेक्ट यहीं तक चाहिए, तो मैं यहाँ पे एक बार और स्लाइस कर रही हूँ वीडियो को। फ्रेंड्स, मुझे ये पहला पोर्शन नॉर्मल स्पीड में चाहिए, मुझे ये आखिरी पोर्शन भी नॉर्मल स्पीड में ही चाहिए। मुझे ये बीच वाला पोर्शन, इसमें मुझे फास्ट फॉरवर्ड का इफेक्ट देना है, तो मैं इसे क्लिक कर रही हूँ और फिर टाइम में जाऊंगी, फास्ट फॉरवर्ड और फोर एक्स।
फ्रेंड्स, मैं एक बार आपको वीडियो चला के दिखा रही हूँ। मैंने फास्ट फॉरवर्ड का इफेक्ट डाल दिया है, चलिए देखते हैं। फ्रेंड्स, आपने जैसे कि देखा कि ये एक पर्टिकुलर पोर्शन में जाके ही ये फास्ट या फॉरवर्ड इफेक्ट दे रहा है। मैं फिर से दोबारा से आपको दिखा के बता रही हूँ। ये देखिए, यहाँ पे यहाँ तक ये नॉर्मल आ रहा है। ये देखिए, ये देखिए फॉरवर्ड इफेक्ट शुरू हो गया। ये देखिए, अब फिर से ये नॉर्मल में आ गया है। फ्रेंड्स, आप ऐसे ही किसी भी वीडियो के किसी भी पर्टिकुलर सेक्शन में स्लो मोशन भी डाल सकते हो। I hope आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा, और अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। बेल आइकन को प्रेस कर ले ताकि मेरी वीडियो सबसे पहले आपको मिले। मैं आपसे फिर मिलती हूँ अगले वीडियो में। तब तक stay healthy and safe. Thank you.